अस्सलाम वालेकुम, आदाब, आप देख रहे हैं State Observer, मैं हूं आशिया खान। आज हमारे साथ मौजूद हैं खास बातचीत करने के लिए Chaudhary Khadim Hussain ji, Vice President of International Gujjar Mahasabha. आज हम इनसे खास बातचीत करेंगे। अक्सर दोधी गुज्जरों का एक सवाल रहता है, जब हम सुबह चार बजे उठकर दूध निकालते हैं, इतनी मशक्क़त के बाद हम सब कुछ करते हैं, फिर भी उसको अधिकार नहीं है अपने दूध के रेट फिक्स करने का। जब कहा जाता था जम्मू कश्मीर स्टेट है, अब स्टेट से यूटी बन चुकी है, अभी भी उनको अधिकार नहीं है। तो आज हम इन्हीं से बातचीत करेंगे। सबसे पहले सर खैर मकदम है आपका।
खैर मकदम।
मैं आपसे यही जानना चाहूँगी हुसैन जी कि अ, अक्सर दोधी गुजरों की यही शिकायत रहती है कि जब स्टेट थी तब तो कहा जाता था कि स्टेट है, सरकार की तरफ से रेट फिक्स होंगे। अब तो यूटी बन चुकी है, जबकि बाकी यूटीज़ में अगर देखा जाए तो दूध के रेट अ, वही फिक्स करता है जो वहाँ पर दूध बेचने वाला होता है, पर हमारे जम्मू कश्मीर में ऐसा नहीं है। तो आप क्या कहना चाहेंगे?
मैडम जी, इस मौके हमारी <clears throat> हमारे दोधी गुजर जो है, खाना बदोश जो तबका है, इस मौके बड़ी मुश्किलात से वो चल रहा है। इस मौके इस मौके आप देखिए, हमारे जो लोगों से आमदनी आ रही है, हमारे गुज्जर वापसी आ रहे हैं, तो हमारे दूध का रेट बिल्कुल बहुत कम रेट है हमारी। तो इसलिए हमें यही रिक्वेस्ट करते हैं भाई हमारा दूध और हमारे साथ इंसाफ किया जाए।
चलिए, अगर हम देखा जाए अभी गुज्जर बकरवालों की बात करें तो कहीं से भी देखें उनको, जब भी वो किसी जगह पर बैठे होते हैं उनको उठा देते हैं, तो फिर एडमिनिस्ट्रेशन द्वारा कहा जाता है कि ये ज़मीन उनकी है। अगर ये ज़मीन उनकी है तो आदमी किसके हैं? इस पर आप क्या कहना चाहेंगे?
मैडम जी, ये तो ये तो बहुत बड़ी मुश्किलात है हमारे सिर्फ दोधी जो खाना बदोश जो गुज्जर बकरवाल हैं, तो हमारे हमारी जहाँ जहाँ भी हमारे लोग बैठे हुए हैं, तो पिछले बारी देखा होगा कठुआ डिस्ट्रिक्ट के अंदर जैसे हमारे वो खाना बदोश बेचारे गुज्जर कि ज़मीन पर अपनी चालीस पचास साल का उनका कब्ज़ा है, किसी ने ज़मीन ख़रीदा है तो अपने पैसे दे गए, तो बस गवर्नमेंट जिस मौके वो पीछे पड़ी है हम सिर्फ हमारी खाना बदोश तबके के लिए। तो हमें इसी गवर्नर से हिसाब से अपील करना चाहते हैं भाई हमको खाना बदोश को लिए जैसे हमारा हमारे को संज्ञा इन्होंने अलाटमेंट करनी चाहिए। हमारे हमारे जैसे गुज्जर हॉस्टल वगैरह जहाँ हमारे जो बच्चे पढ़ते हैं, तो हमारे हमारे अलाटमेंट करने को हमारी बात करी हमारे बसाने के लिए उजाड़ हैं, वो फाड़ हैं, जैसे फॉरेस्ट एक्ट है वो वो गवर्नमेंट ने हमारे लिए दो हज़ार छः में लागू किया था सेंट्रल गवर्नमेंट ने, तो वो हम वो भी रिक्वेस्ट करते हैं गवर्नर के हमारा फॉरेस्ट एक्ट जो कानून है वो भी लागू दिया जाए, तो हमके हमको हकूक जो हमारा आम लोग हैं उनके साथ हम मुकाबला कर सकें।
यहाँ पर आपने एक बात कही है कि पैसे देकर ज़मीन खरीदी जाती है। जब सरकार द्वारा वहाँ पर इंक्रोचमेंट ड्राइव चलाई जाती है, उनका कहना था कि ये ज़मीन खाली पड़ी थी और ये यहाँ पे बैठ गए हैं, ये स्टेट लैंड है, यानी ये इनकी नहीं है। तो इस पर आप क्या कहना चाहते हैं कि सरकार झूठ बोलती है?
नहीं नहीं, मैं मैडम जहाँ जहाँ हमारे लोग बैठे हैं हमने पैसों पैसों से खरीदी है। हमारे कि, किसी ने अब किसी ने अपना माल मवेशी बे, बेच कर, कि, किसी ने आप अपनी भैंस बेच कर, किसी ने जगह जो ख़रीदी हुई जगह है, वो वो उसको के साथ स्टेट लैंड भी होगी, सरकार भी होगी। हमारे हमारे बसाने के बावजूद, हम हमारी अलाटमेंट करने के बावजूद जो है हमको खाम खा तंग किए जा रहा है, खाम खा हमको जो जा रहे हैं। तो हम भरपूर हम अपील करते हैं भाई हम जहाँ जहाँ मेरे खाना बदोश हैं, जहाँ जहाँ हमारे गुज्जर और बकरवाल खाना बदोश, चाहे पहाड़ों में है, चाहे जंगलों में है, चाहे हमारे अभी सीजन आ रहा है, जहाँ जहाँ हमारे नीचे जहाँ जहाँ लोग पैसे दे गए, हम बैठे हुए हैं, हम हमारे पर मेहरबानी की जाए, हमको हमको उजाड़ा नहीं जाए।
जी, आज से अगर मैं एक साल ठीक पीछे जाऊं तो पहले ये स्टेट हुआ करती थी, कहा जाता था S C, S T, O B C, Gujjar Bakarwal, इन सब तबकों की डेवलपमेंट इसीलिए नहीं हो पा रही है क्योंकि दफ़ा 370 और 35 से बाद है। अब वो हटा दी है, एक साल से ऊपर अगर हम देखा जाए तो चार पाँच महीने ऊपर हो गए हैं, फिर भी जो गुज्जर बकरवाल थे उनकी कोई भी डेवलपमेंट की बात नहीं हुई। वो जहाँ पर थे 1947 से पहले वो अभी भी वहीं पर है। तो आपको क्या लगता है कि ये जो सरकार कहती है, दावे बड़े बड़े करती है, वो पूरे करती है?
नहीं नहीं मैडम जी, कोई को, को, कोई दावा, ये सारे दावे खोखले हैं। और हम हम वही वही कहते हैं भाई हमारा दफ़ा दफ़ा तो हम इस देश के वफादार हैं। हम हम जो गुज्जर कम्युनिटी है वो वो लाखों के हिसाब है, तो पूरा अगर नेशनल लेवल देखा जाए तो करोड़ों के हिसाब में हमारी गुज्जर कम्युनिटी है। कोई किसी तबके से ताल्लुक़ रखते हैं, कोई किसी तबके से ताल्लुक़ रखते हैं। हमारा एक ही तबका है जो जम्मू कश्मीर है, जो नुमाइंदा खाना बदोश के साथ जो जो ताल्लुक़ रखता है। तो हमको चलो हमको खुशी बात है भाई चलो यूटी बनी है, तो यूटी के मुताबिक जो जो सेंटर के कानून है कम से कम वो तो सो तो हमारे पर लागू करें, वो तो, तो हमारे पर आप भी करें। हमारे हमारे छोटे छोटे बच्चे हैं, हमारे बच्चे कहाँ, अब अब देखिए आज जो हमारे हमारे ऊपर कश्मीर से डोकों से वो वापस आ रहे हैं, उनके उनके बच्चे देखिए, उनको दर बदर देखिए, कहाँ देखिए किस किस तरीके से हमारी परेशानी हो रही है। तो हम इस ये रिक्वेस्ट करते हैं गवर्नमेंट के, हमारा खाना बदोशों को बसाइए, हमको हमारी बात करी करिए ताकि हम भी अपने बच्चों को पढ़ा सकें, ताकि हम हमारे बच्चों भी भी तालीम हासिल कर सकें, ताकि हमको इस शेड्यूल ट्राइब का बेनिफिट बेनिफिट तो बेनिफिट तो उन्हीं लोगों को मिलता है जो जो तालीम करेगा, जो जो हमारे जैसे पुंछ रजौरी का गुजर तालीम याफ्ता है, पढ़े लिखे हैं। आज हमको बड़ी फ़ख्र की बात है, मतलब मतलब I S अफसर हैं, आई हमारा उन लोगों को बेनिफिट है शेड्यूल ट्राइब का। शेड्यूल ट्राइब का बेनिफिट हमारा जो जो खाना बदोश को बिल्कुल कोई बेनिफिट नहीं है वो शेड्यूल ट्राइब का। जब तक हमारे बच्चे तालीम नहीं पढ़ेंगे, जब तक हमको तालीम नहीं होगी, जब तक हमारी बातकारी नहीं होगी, जब हमारा ये नीचे चलना और चलना और फिरना ये बंद हो गए, एक जगह हम बैठेंगे, एक जगह बैठ के हम हमारे बच्चे भी किसी जगह पहुंच सकें, हमारे को खुशी होती है, हमारे बच्चे भी पढ़ें, हमारे बच्चे भी IAS करें, हमारे बच्चे भी डिग्रियाँ करें, हमारे बच्चे भी कॉलेजों में पढ़ें, हमारे बच्चे भी स्कूलों में जा सकें। हमको माँ बाप को बड़ी खुशी होती है देख के हमारा जो जैसे हमारे सेटल गुज्जर है, जहाँ हमारा पुंछ रजौरी का जैसा गुज्जर है, हमको उनकी उनको देख के बड़ी खुशी होती है। आज जिस दफ्तर में जाओ उस दफ्तर में चलो, हम हमारे ST के लोग हैं पुंछ रजौरी के, जहाँ हमारा जैसे गंदोह प्लेस इलाका है, उधर भी उस इलाके भी हर घर में मुलाजिम है, हर घर में उनकी अच्छी तरक्की है, अच्छी इज्जत है। हम भी खाना बदोश गुज्जर बकरवाल तबका यही चाहते हैं, जब बराए मेहरबानी करके नए गवर्नर अच्छे आए हैं, ये पॉलिटिकल आदमी है, सियासतदान है, सियासत ताल्लुक रखते हैं, तो हमें ये रिक्वेस्ट करते हैं भाई हमारे लिए जहाँ जहाँ हमारे लोग बैठे हुए हैं तो उनको उनको उठाया उठाया नहीं जाए, उनको तंग नहीं किया जाए, उन, उनकी उनकी ज़मीन जो है वो हमने पैसे दे के ख़रीदी है, तो हमको चाहे चाहे JD डिपार्टमेंट हो, चाहे स्टेट लैंडमेंट हो, तो जैसे निक्की तवी वगैरह है, जहाँ जैसे बठिंडी सुन सुनते हैं, कभी कभी अखबार आती है, हम ये करेंगे, हम वो करेंगे, हम स्टेट लैंड वगैरह खाली स्टेट लैंड खाली कराएंगे, ये करेंगे वो करेंगे। तो हम ये कहते हैं हम जो जंगलात का फॉरेस्ट एक्ट जो है, जो सेंट्रल गवर्नमेंट कानून, बराए मेहरबानी करके मैं ये रिक्वेस्ट करता हूँ जम्मू कश्मीर इंतज़ामिया से भाई हमको फॉरेस्ट एक्ट का कानून का लागू किया जाए। हमारे जो दूध के रेट है मुनासिब, जो जो रेट है हमारे दूध के, हम चार बजे सुबह उठते हैं, चार बजे उठ के हमारे बच्चे बीबियाँ बस एक एक भैंस के पीछे पड़े रहते हैं। बात इसलिए हम ये रिक्वेस्ट करते हैं। मैं मैडम जी आपका बहुत बहुत शुक्रिया, तो आप आए हैं, हमारी गरीबों की आवाज़ ऊपर तक पहुँचाते हैं। तो हमारे चौधरी अली मोहम्मद चेची साहब भी कठुआ, वो भी बड़ी मेहनत करते हैं, तो वो माशाअल्लाह नौजवान है। तो हमारे लीडर जम्मू कश्मीर के डॉक्टर यूनुस साहब, वो वो हमारे महासभा का इंटरनेशनल वो लीडर हैं, तो वो भी इस कौम के लिए बड़ी जद्दोजहद कर रहे हैं।
जी शुक्रिया। ये थे हमारे साथ इंटरनेशनल गुज्जर महासभा के वाइस प्रेसिडेंट चौधरी Khadim Hussain जी। जिस तरह से जो दोधी गुज्जर हैं उनकी काफ़ी देर से एक परमानेंट सेटलमेंट की मांग चली आ रही है, जो अभी तक पूरी नहीं हुई। फिर दूध के रेट जो प्रॉपर तरह से फिक्स वो नहीं कर सकते हैं, ये उनको अधिकार नहीं दी, दिया गया है। और ये जो एक उनकी ये आखिर में ये मांग है कि उनके बच्चे भी अच्छे स्कूलों में पढ़ सके, अच्छी डिग्रियाँ हासिल कर सके, इस पे लेके उन्होंने जो अपना मैसेज है वो जो हमारे गवर्नर हैं उनको दिया है। तो ये चाहते हैं कि जल्दी से जल्दी इनकी ओर भी ध्यान दिया जाए ताकि इनको भी अपलिफ्ट करने में हेल्प हो। तो ऐसी ही और भी खबरों के लिए जुड़े रहिए State Observer के साथ।